हालो फ्रेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अलिजेबरा का पार्ट टू, इसके पहले हम लोगों ने अलिजेबरा का पार्ट वन देखा था और जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, उनसे मैं कहूंगा कि इसका part 1 आप जरूर देख लें तो चलिए शुड़ू करते हैं आज की वीडियो तो पहला question आपके सामने है यहां question में कहा जा रहा है x पे power 4 प्लस 1 by x पे power 4 बराबर 527 है तो x q प्लस 1 by x q बराबर क्या होगा ठीक है तो इस question में अगर x प्लस 1 by x दिया होता ठीक है तो हम कोशिश क्या करेंगे x प्लस 1 by x निकालने की ठीक है तो यह निकालने के लिए हमें सबसे पहले निकालना पड़ेगा x square प्लस 1 by x square ठीक है यानि एक इस्टेप पहले हमें बैक जाना है तो अगर हमें एक step back जाना है तो इसके पहले वीडियो में हमने देखा था कि हम पहले root लगाएंगे ठीक है यहां लिखेंगे 527 और यहां बीच में plus का sign है तो हम यहां plus 2 करेंगे ठीक है तो यहां होगे root 529 ठीक है तो जब root हम हटाएंगे तो 23 हो जाएगा यहां 23 लिखेंगे ठीक है यहां भी plus का sign है तो plus 2 करेंगे तो हो जाएगा root 25 ठीक है तो यानि कि 5 हो गया यानि x plus 1 by x बराबर 5 हो गया यानि कि x q plus 1 by x q अब हम निकाल सकते हैं तो यानि कि यह a q plus b q के formula पे fit हो सकता है तो a q plus b q का formula क्या होता है a plus b का whole q minus 3ab और bracket के अंदर a plus b ठीक है यह होता है तो यहां पर अगर इस formula को हम रखेंगे तो यहां हो जागा x plus 1 by x square का whole q minus 3 x into 1 by x और bracket के अंदर x plus 1 by x ठीक है तो यहां x x cancel हो गया ठीक है x plus 1 by x बराबर हमने निकाला था 5 तो 5 पर हो गया यहां q minus हो गया यहां 3 और into x plus 1 by x बराबर 5 है तो यहां हो गया 5 ठीक है तो यहां हो गया 125 minus 15 यानि कि 125 में से 15 घटाएंगी तो आगे 110 यह हो जाएगा answer तो अब आई यह दूसरा question देखते हैं तो दूसरे question में कहा जा रहा है कि x square plus 1 by x square बराबर 51 है तो x q minus 1 by x q निकाले इसके पहले question में हमने x q plus 1 by x q निकाला था इस question में है x q minus 1 by x q ठीक है तो इसे भी निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि x minus 1 by x निकालने का कोशिश करेंगे ठीक है तो यहां x square है plus 1 by x square है तो एक step हमें back जाना है तो हमें back जाना है तो हम सबसे पहले root लगाएंगे ठीक है और यहां 51 लिख देंगे ठीक है अब देखिए यहां बीच में minus का sign है x minus 1 by x हम निकाल रहे हैं तो यहां पर minus 2 करेंगे ठीक है minus 2 करेंगे तो हो जागा root 49 यानि की 7 ठीक है x minus 1 by x बराबर हो गया 7 अब हम मिकाल सकते हैं x q minus 1 by x q यानि a q minus b q का formula क्या होता है a minus b का whole q plus 3ab और bracket के अंदर a minus b ठीक है तो यहां पर x minus 1 by x का whole q होगा plus 3 होगा x into 1 by x होगा bracket के अंदर x minus 1 by x होगा ठीक है तो यहां x x cancel होगा और x minus 1 by x बराबर हमने 7 निकाला है तो 7 पर q होगा और plus यहां पर 3 बच रहा है और x minus 1 by x बराबर 7 है तो गुने में 7 ठीक है तो 7 का q करेंगे तो 343 होगा और 7 तियां यहां 21 हो जाएगा यानि कि 343 में 21 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 364 यह हो जाएगा एंसर तो अब आई यह हम question number 3 देखते हैं question number 3 में क्या है अगर question में आपको x q plus 1 by x q पहले दे दिया जाए और कहा जाए कि x plus 1 by x निकालें तो आप कैसे निकालेंगे ठीक है तो इस question के लिए हमने यहां option दिया है इस question को हम option से solve करेंगे वो भी कम समय में ठीक है तो कैसे करते हैं यहां तो यहां दिया वाए x q plus 1 by x q बरापर 52 है ठीक है और हमें निकालना है x plus 1 by x ठीक है तो a q plus b q का formula से हम यहां अगर रखेंगे तो यहां हो जाएगा x plus 1 by x q minus 3 याई कि 3 x into 1 by x और bracket के अंदर x plus 1 by x ठीक है यहां x x cancel हो जाएगा ठीक है और a q plus b q की जगा यहां x q plus 1 by x q बरापर 52 दिया वाए तो यहां इसके बदले हम 52 लिग देंगे ठीक है और यहां बचरा है x plus 1 by x का q minus 3 और bracket के अंदर x plus 1 by x ठीक है तो यहां एक काम हम करेंगे कि option से कोई एक option हम चुनके यहां x plus 1 by x बरापर रखके देखेंगे ठीक है तो यहां अगर हम यहां option b से 4 ले ले अगर x plus 1 by x बरापर हम माने की 4 होगा तब देखते है कि यह 52 प्रूफ होता है कि नहीं ठीक है तो x plus 1 by x बरापर अगर हम 4 मानेंगे तो यहां हो जागा 4 का q माइनस हो जाएगा 3 into 4 ठीक है तो यहां 4 का q करेंगे तो 64 होगा और 4 तीया 12 हो जागा यानि 64 में से 12 घटाएंगे तो 52 हो जागा 52 यानि कि 52 आ रहा है यानि कि 52 प्रूफ हो रहा है तो x plus 1 by x बरापर यानि 4 ही होगा यानि कि option number b हो जाएगा answer तो अब आईए question number हम 4 देखते हैं question number 4 में है कि x q माइनस 1 by x q बरापर 14 है ठीक है तो निकालना हमें क्या है x माइनस 1 by x बरापर क्या होगा ठीक है तो इसे भी हम वैसे ही solve करेंगे लेकिन यहाँ aq माइनस bq के formula से इसे solve करेंगे तो aq माइनस bq का यहाँ formula हो जाता है a माइनस b का whole q plus 3ab bracket के अंदर a माइनस b ठीक है तो यहाँ हम रखेंगे x माइनस 1 by x का whole q plus 3 x इन्टू 1 by x bracket के अंदर x माइनस 1 by x ठीक है तो यहाँ x से x cancel हो जाएगा ठीक है और यहाँ बचेगा aq माइनस bq यानि x q माइनस 1 by x q बराबर 14 है तो यहाँ हम 14 रख लेंगे ठीक है और यहाँ बचेगा x माइनस 1 by x का whole q plus 3 यह bracket के अंदर x माइनस 1 by x ठीक है तो इस question में भी देखिए हमें निकालना है x माइनस 1 by x और यहाँ यहाँ देखिए x माइनस 1 by x है यहाँ भी हम option से कोई एक option को मानेंगे यानि की option number c अगर हम 2 उठाए तो अगर x माइनस x माइनस 1 by x बराबर हम 2 मानें ठीक है तो यहाँ हो जाएगा x माइनस 1 by x का q है तो यहाँ 2 का हम q करेंगे प्लस 3 रखेंगे 3 गुने 2 करेंगे तो यहाँ 8 हो जाएगा 8 में 6 जोडेंगे तो हो जाएगा 14 यानि 14 प्रूफ हो रहा है यानि x माइनस 1 by x बराबर 2 होगा यानि कि यही हो जाएगा option number c answer तो अब आईए हम question number 5 देखते हैं question number 5 में है x पे power 4 plus x पे power 4 बराबर 23 है तो x minus 1 by x का whole square बराबर क्या होगा तो इस question को हम कैसे solve करेंगे यहां हमें एक चीज सबसे पहले निकालने का कोशिश करना है कि x minus 1 by x बराबर हम पहले ये निकाले ठीक है तो ये निकालने के लिए सबसे पहले यहां हम x step back जा सकते हैं यहां x पे power 4 है 1 by x पे power 4 है तो एक step हम back जाएंगे तो x square plus 1 by x square हम निकालेंगे तो हमें back जाना है तो सबसे पहले यहां हम root लगाएंगे और यहां लिखेंगे 23 ठीक है यहां पर हम निकाल रहे हैं पलस का साइन है यहां हम x square plus 1 by x square निकाल रहे हैं तो यहां हम plus 2 कर देंगे ठीक है तो यहां हो जाएगा root 25 यानि की 5 तो x square plus 1 by x square निकल गया यहां पर 5 अब हम यहां भी एक step back जाएंगे तो x minus 1 by x हम निकालेंगे यहां भी हम root लगा देंगे सबसे पहले ठीक है और यहां लिख देंगे 5 ठीक है यहां हम क्या निकाल रहे हैं x minus 1 by x निकाल रहे हैं यहां बीच में minus का sign है तो यहां हम minus 2 करेंगे तो यहां हो गिया root 3 ठीक है तो x minus 1 by x बड़ाबर root 3 निकल चुका है बस यहां क्या करना है बस यहां हमें square लगा देना है ठीक है तो यहां जब हम square लगाएंगे तो इस square हमें दोनों side लगाना परेगा ठीक है तो यहां root 3 है यहां भी हम square लगाएंगे तो यहां भी root 3 into 3 हो जागा यानी root 9 होगा तो जब 9 को root हम हाटाएंगे तो यहां 3 हो जागा यानी इस question का answer यहां हो गया 3 तो अब आईए हम question number 6 देखते हैं तो question number 6 में है x plus 1 by x बराबर 3 है तो x पे power 5 प्लस 1 by x पे power 5 बराबर क्या होगा तो चलिए इस question को हम solve करके देखते हैं तो इसे अगर हमें solve करना है यानी x पे power 5 प्लस 1 by x पे power 5 अगर हमें निकालना है तो हमें सबसे पहले x पे square प्लस 1 by x square निकालना पड़ेगा ठीक है तो अगर हम यह निकालें तो यहां हम 3 को square करेंगे और minus 2 करेंगे minus 2 क्यों क्या है क्योंकि यहां पर plus का sign है तो यहां minus 2 क्या तो यहां 9 हो जाएगा minus 2 होगा तो 7 हो जाएगा तो यहां x square प्लस 1 by x square बरबर हमारा साथ निकाल गिया है तो अब हम क्या निकालेंगे x पे x q प्लस 1 by x q ठीक है तो इसका फर्मूला क्या होता है a q प्लस b q का फर्मूला होता है a प्लस b का whole q माइनस 3 a b और bracket के अंदर a प्लस b ठीक है तो यहां हो जाएगा x plus 1 by x का whole q माइनस 3 x into 1 by x bracket के अंदर x plus 1 by x ठीक है तो यहां x से x cancel हो जाएगा ठीक है और यहां x plus 1 by x बरबर 3 है तो यहां हम 3 रखेंगे तो 3 का q हो जाएगा अब माइनस 3 होगा यहां x से कट चुका है और यहां bracket के अंदर x plus 1 by x है इसके ब्राबर 3 है तो 3 गुने 3 यहां हो गया तो यहां 27 हो गया माइनस 9 हो गया यानि की 18 आ गया तो अब देखिए यहां x square plus 1 by x square ब्राबर 7 है और x cube plus 1 by x cube ब्राबर 18 है हमें निकालना था x पे पावर 5 प्लस x पे पावर 5 ठीक है तो यह निकालने के लिए इन दोनों को हम जोड़ेंगे नहीं तो इसे हम कैसे निकालेंगे कि हमारा x पे पावर 5 प्लस x पे पावर 5 आ जाए तो हम क्या करेंगे इन दोनों को गुना करेंगे ठीक है तो सबसे पहले X2 को हम XQ से गुना करेंगे तो यहां हो जाएगा X5 ठीक है गुना करेंगे तो पावर गुना में जुटता है यह आपको पता है ठीक है तो 3-2 को जोड़ेंगे तो यहां 5 हो गिया ठीक है और यहां पर X2 को उसके बाद हम गुना करेंगे 1 by x q से ठीक है तो यहां हो जाएगा x square और बटे में x q ठीक है उसके बाद हम क्या करेंगे 1 by x square को गुना करेंगे x q से ठीक है तो यहां हो जाएगा x q और बटे में x square ठीक है उसके बाद हम गुना करेंगे 1 by x q को x square को 1 by x q से तो यहां पर भी power जूट जाएगा तो यहां पर 1 by x पर power 5 हो जाएगा ठीक है और यहां हम इस साथ कुने 18 करेंगे तो हो जाएगा 126 ठीक है तो अब हमें क्या करना है यहां x square है यहां पर x q है तो यहां से 2x कटेगा यहां से 2x कटेगा तो नीचे में 1x बच जाएगा तो हो जाएगा X ठीक है और यहां बचेगा 1 by X पे पावर 5 ठीक है अब हमें इसे ठीक से सिर्फ लिख लेना है ठीक है यानि की X पे पावर 5 प्लस 1 by X पे पावर 5 को हम एक जगा कर देंगे ठीक है और X प्लस 1 by X को हम एक जगा कर देंगे ठीक है तो यहां हमें निकालना है X प्लस 1 जाएंगे तो माइनस त्री हो जाएगा तो 126 में से 3 घटाएंगे तो हो जाएगा 123 यानि x पे पावर 5 प्लस 1 बाई x पे पावर 5 बड़ावर हो जाएगा 123 यह हो जाएगा answer